परीधान मंत्री जी श्रीमान मोधी जी ने महीलाओं के लिए बहुत सारे काम किये जैसे महीला को प्रतारित करना महीलाओं की सुनवाई न होना महीलाओं को शोशन करना ऐसी सारी चीजे और वो जो ट्रक चला जाता है और उसके पीछे लिखा रहता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ हम मोदी जी तो कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पटाओ यह मोदी जी कहे तो यह आप सब लोग को क्या लगता है का है यह का बूझ रहे आप लोग जी इनारा है इनारा नहीं है आप लोग बूजे नहीं, इमोदी जी की चेतावनी है, कि भाजपा की सरकार आ रही है, अपनी अपनी बेटी बचाओ, हमने पढ़ाई लिखाई महेंगी कर दी है, अपनी अपनी बेटीयों को घर में ही पढ़ाओ, बहार मत निकालना, क्यूंकि भाजपा की सरकार चल रही है इसलिए भारतिय जनता पार्टी केक नेता ने कहा था कि जादातर बेटियां खेतों में क्यों पाई जाती है उनका कहने कार्थ था कि अपनी अपनी बेटी बचाओ और घर में सुरक्षित रखो और इसलिए आप सबने देखा होगा कि हाथरस का जो कांड हुआ था खेत में दलित पिटिया की शव को जला दिया गया केरोसिन डालकर सासन प्रशासन ने रात को चुपचाप अंधेरे में उस बेटी का शव जला दिया था न परिजन जनों को बुलाया और नहीं किसी पत्रकार भाई को जाने दिया यह हम सब को याद है हम भूल नहीं सकते इसी लिए यह चितावनी है आप सभी को पता होगा चिनमे अनंद जी मुमुक्षु आस्रम चलाते हैं मुमुक्षु का आर्थ होता है मुक्ष को देने वाला यहां तो मौत को देने वाला है बिटिया को प्रताडित करेंगे भगवा पहनकर भगवा पहनकर आप बिटिया को प्रताडित करेंगे धरम के आर्ण में और कहेंगे आश्रम चला रहे हैं तो यह कहते हैं यह चेतावनी देते हैं के बेटी बचाओ बेटिया नारायनी स्वरूप होती है यह महिलाएं और नारायनी से मुझे याद आया है कि नवरात्र के दिन चल रहे हैं तो मैं आप सभी को नवरात्री की भी बधाई देना चाहती हूं और कहती हूं के या देवी सर्व भूतेशू शक्ति रूपेन संसिता नमस्तसे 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 नमो नमा के सर्व मंगल मंगले शिमे सर्वार्द साधी के शरने त्रम्ब के गवरी और नारायनी नमस्तुते आप सभी को नवरात्र की हार दीख शुब कामना है और क्योंकि माता जी का हवान किया है तो देवाधी देव महादेव जी का भी हवान करते हुए कहना चाहती हूँ देवाधी पते नम पार्वती पतें नम अप्रियान म गण पिताय नम एकश्वत नम जन्मने नम ठ्रिलोकना थाय नम भुजंघञ थारिन नमा शुलिन नम पिशात्ना थाय नमा सैनजा प्रियाय नम विश्वंधस्क अनम道 भार्धाय नम months कि अपमान मत करना नारियों का इनके बल पर जग चलता है पुरुष जन्म लेकर तो इनहीं के गोद में पलता है और ये भारतीय जन्ता पार्टी वाले लगातार बेटियों का अपमान करते हैं जैसे मैंने अभी कहा कि भगवा धारन करके राक्षस बनके जो सीता को हरन करते हैं ये सिर्फ भारतीय जन्ता पार्टी की सरकार में ही हो सकता है जैसे आप सबने देखा था कि कोरोना का काल चल रहा था और कानपूर के बाली का अगरह में साथ बाली का अगर भवती हो गई थी कैसे साशन प्रशासन की मिली भगत नहीं है अधिकारियों की मिली भगत नहीं है तो बाली का अगरह में साथ बाली का अगर भवती कैसे हो जात और गुजवा स्वंए जो मोटा भाई है वह बिल्किस बानु के ब擊्स ब्लातकारियों को छोड़ देते हैं कि हम कोई ब्लातकारियों को छोड़ा जाता है है जो म fault is write है माला पहनाई जाती है बलातकारियों को क्यों कि बलातकारियों को बखु भी पता है कि हम कोई भी कांड करेंगे हमारा कुछ नहीं होना है भारतिय जनता पार्टी के हम मशीन रखा हुआ है हम दूद के धूले होकर निकलेंगे हमारा कुछ नहीं होना है इसलिए आशाराम ज मोदी मल मुल् का क्या मतलब होता है कि मल का मतलब होता है गंदगी तो मोदी मल् नाम देते हैं आशाराम बापू जो बाद में बेटियों का बलातकार करते हैं और वैसे ही राम रहिम अबी छूट के आए थो भारतिय जनता पाटी वाले उनको पिताजी पिता जी पिता जी कहते ठकते नहीं यह स्तिती है महिलाओं की 12-12 किलो मिटर तक बेटियों को गसीटते है भाजपा के नेता यह स्तिती है महिला की इसलिए कहते हैं कि बेटी बचाओ